आइए हम देखते हैं ख़ानदान में अफराद की तादाद में तब्दीली होने की क्या वजूहात हैं। आपने देखा होगा ख़ानदान में इंसानों की तादाद मुख्तलिफ़ होती रहती है। ये तादाद हमेशा एक नहीं रहती, वो कभी कम तो कभी ज़्यादा होती रहती है। तब्दीली की वजूहात भी मुख्तलिफ़ होती हैं। ख़ानदान में अफराद की शादी की वजह से ख़ानदान के लोगों में कमी या ज़्यादती होती है। आपने देखा होगा कि शादी के बाद चाची या भाभी हमारे घर आती हैं तो ख़ानदान में एक फ़र्द बढ़ जाता है। उसी तरह जब बहन या फूफी की शादी होती है तो वो दूसरे घर जाती हैं तो फैमिली में एक फ़र्द कम हो जाता है। उसी तरह नई नस्ल पैदा होती है तो एक फ़र्द का इज़ाफ़ा होता है, इसके साथ ख़ानदान बढ़ता है। इसके अलावा ज़ईफ़ी, बीमारी, हादसे वगैरह की वजह से ख़ानदान के अफराद की मौत होती है, इसलिए ख़ानदान में अफराद की तादाद में कमी हो जाती है। इसका मतलब पैदाइश, मौत, शादी ख़ानदान में अफराद की तादाद में तब्दीली की वजह बनती है। इसके अलावा भी तब्दीली की वजूहात हैं, आइए देखते हैं। बाज़ वक्त तालीम हासिल करने के लिए लड़के लड़कियां दूसरे शहरों में जाते हैं। जब ख़ानदान का कोई फ़र्द या बच्चा दूसरे मुल्क में तालीम हासिल करने जाता है तो ख़ानदान में फ़र्द की तादाद कम हो जाती है। उसी तरह घर के अफराद नौकरी, तिजारत और रोज़गार वगैरह के लिए घर के लोग दूसरी जगह जाकर रहने लगते हैं। इस तरह भी ख़ानदान में अफराद की तादाद में कमी होती है।
इस तरह एक मकाम से दूसरे मकाम पर रहने के लिए जाने को नक़्ल मकानी कहते हैं। काम काज रोज़गार के लिए कुछ लोगों को बार बार नक़्ल मकानी करना पड़ता है। जैसे गन्ना तोड़ने वाले मज़दूर और तामीरी काम करने वाले मज़दूर, ऐसे कई लोग जहाँ काम मिले वहाँ नक़्ल मकानी करके चले जाते हैं, वहाँ जाके रहने लगते हैं। इस तरह बार बार नक़्ल मकानी करने वाले सरपरस्तों के बच्चों का तालीमी नुकसान ना हो, इसलिए नक़्ल मकानी करने वाले सरपरस्तों के लड़के लड़कियों को मकामी स्कूल में दाखिला दिया जाता है ताकि वो भी अपना तालीमी सिलसिला जारी रख सकें, तालीम हासिल कर सकें। मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि शादी, पैदाइश, मौत और नक़्ल मकानी की वजह से हमारे ख़ानदान में अफराद की तादाद कम या ज़्यादा होती रहती है।